कैसे हो प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel friend of student में। इस वीडियो क्लास में हम प्रश्नावली तीन दशमलव तीन का पहला सवाल सॉल्व करेंगे। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ पार्ट हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है और इन सभी सवालों के लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, आप ये सभी सवाल देख सकते हैं। इस वीडियो क्लास में हम फिफ्थ पार्ट को सॉल्व करेंगे, ठीक है। सवाल है, निम्न रैखिक समीकरण युग्म को प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए। तो देखो, फिफ्थ पार्ट में हमें ये दो रैखिक समीकरणें दी हुई हैं, यानी रैखिक समीकरणों का एक युग्म दिया है। इस युग्म को हमें प्रतिस्थापन विधि से हल करना है। हल करने का मतलब है कि इसमें ये जो चर दिए हैं एक्स और वाई, इनके हमें मान निकालने हैं, ठीक है, वो भी प्रतिस्थापन विधि से। तो चलिए सवाल को सॉल्व करते हैं, एक एक स्टेप अच्छे से समझा दूंगा, सवाल आपको समझ में आ जाएगा। फिफ्थ पार्ट में स्टूडेंट समीकरणें हैं रूट दो एक्स प्लस रूट तीन वाई बराबर जीरो, ये फर्स्ट समीकरण हो जाती है, और रूट तीन एक्स माइनस रूट आठ वाई बराबर जीरो, ये सेकंड समीकरण हो जाती है, ठीक है। इस समीकरण युग्म का हमें हल ज्ञात करना है प्रतिस्थापन विधि से, यानी इन समीकरणों में हमें ये जो चर दिए हैं एक्स और वाई, इनका हमें मान निकालना है, ठीक है। तो देखो, प्रतिस्थापन विधि में हम क्या करते हैं, दोनों में से कोई एक समीकरण ले लेते हैं, फिर हम किसी एक चर का मान किसी दूसरे चर के पद में लिखते हैं और इस प्रकार से हमें जो चर का मान मिलता है उसको हम दूसरे समीकरण में रखते हैं, यानी जिस समीकरण से हम मान निकालते हैं उसमें ना रखकर दूसरे समीकरण में रखते हैं, और इस प्रकार से हम रैखिक समीकरण युग्म का हल ज्ञात करते हैं, यानी दिए हुए चरों का मान निकालते हैं। तो चलिए सवाल को सॉल्व करते हैं, एक एक स्टेप समझाऊंगा तो आपको और अच्छे समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है स्टूडेंट्स, इन दोनों में से कोई एक समीकरण ले लेनी है। तो यहाँ पर हम समीकरण सेकंड ले लेते हैं, ठीक है। समीकरण सेकंड से अब हमें यहाँ समीकरण सेकंड लिख लेनी है, अंडर रूट तीन एक्स माइनस अंडर रूट आठ बाई बराबर जीरो, ये सेकंड समीकरण है। अब यहाँ हम क्या करेंगे, या तो x का मान y के पदों में लिखेंगे या फिर y का मान x के पदों में लिखेंगे, ठीक है। तो हम x का मान y के पदों में लिख लेते हैं। तो x का मान y के पदों में लिखने के लिए हमें क्या करना होगा, इधर हमें x रखना होगा, ठीक है, और इन सभी चीज़ों की साइड चेंज कर लेनी है, ठीक है। तो x हम सेम लिख लेंगे और बराबर इधर जीरो है, माइनस अंडर रूट आठ वाई की साइड चेंज करेंगे तो इधर आकर ये हो जाएगा प्लस का अंडर रूट आठ वाई। इस जीरो का कोई मतलब नहीं है, इसमें जोड़ो या घटाओ कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो माइनस अंडर रूट आठ वाई की साइड चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस का अंडर रूट आठ वाई। और अब x के साथ अंडर रूट तीन गुणा में है, अब इसकी साइड चेंज करेंगे, ये गुणा में है तो ये आ जाएगा अंडर रूट आठ वाई के बटे में, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें x का मान y के पदों में मिल जाता है और इसको हम बोल देते हैं समीकरण थर्ड, ठीक है। देखो यहाँ हमने समीकरण सेकंड से ये मान निकाला है, आप समीकरण फर्स्ट से भी ये मान निकाल सकते हैं, ठीक है। अब हमने समीकरण सेकंड से मान निकाला है तो x का मान हमें अब समीकरण फर्स्ट में रखना होगा x के स्थान पर, ठीक है। और अगर आप समीकरण फर्स्ट से x का मान निकालते तो आपको समीकरण सेकंड में रखना होता मान, ठीक है। तो हम x का मान समीकरण फर्स्ट में रखेंगे x के स्थान पर।
समीकरण फर्स्ट में x बराबर अंडरूट आठ वाई बटे अंडरूट तीन प्रतिस्थापित करने पर, यानी समीकरण फर्स्ट में x का मान अंडरूट आठ वाई बटे में अंडरूट तीन रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ हम समीकरण फर्स्ट लिख लेते हैं। तो समीकरण फर्स्ट है अंडरूट दो एक्स प्लस अंडरूट तीन बाई और बराबर ज़ीरो, ठीक है। अब इसमें हमें x का मान ये रखना है, ठीक है, अंडरूट आठ वाई बटे अंडरूट तीन। तो देखो अंडरूट दो ये सेम रहेगा और x का मान ये हो जाएगा अंडरूट आठ बाई और बटे में अंडरूट तीन, ठीक है, ये x का मान हो जाता है। फिर प्लस अंडरूट तीन वाई और बराबर ज़ीरो। अब हम इस ब्रैकेट को हटा लेते हैं, ठीक है। तो ब्रैकेट हटाएंगे, अंडरूट दो की गुणा अंडरूट आठ वाई से हो जाएगी, तो अंडरूट दो गुणा अंडरूट आठ ये हो जाएगा अंडरूट सोलह और बाई है तो बाई लगा लेंगे, और इसके बटे में आ जाएगा अंडरूट तीन, ठीक है। अंडरूट दो की गुणा केवल अंडरूट आठ वाई से करनी है, अंडरूट तीन से नहीं करनी है, ठीक है, और प्लस अंडरूट तीन बाई और बराबर ज़ीरो। यहाँ तक समझ में आ गया। अब इसको हमें सॉल्व करना है, तो इसको सॉल्व करने के लिए हमें अंडरूट तीन वाई के बटे में एक लगा लेना है, ठीक है। जहाँ कुछ नहीं होता वहाँ हम एक लगा सकते हैं, तो यहाँ हम एक लगा लेते हैं। अब हम अंडरूट तीन और एक का एलसीएम ले लेते हैं। तो एलसीएम लेने के लिए हम इन दोनों की गुणा कर लेते हैं, ठीक है। अंडरूट तीन गुणा एक ये हो जाएगा अंडरूट तीन, तो ये एलसीएम हो जाता है, ठीक है। अब हमें देखो क्या करना है, इस एक से अंडरूट सोलह बाई की गुणा कर लेनी है। तो एक से अंडरूट सोलह बाई की गुणा करेंगे तो ये अंडरूट सोलह बाई ही रहेगा, फिर प्लस लगा लेंगे, ठीक है। फिर अंडरूट तीन से अंडरूट तीन बाई की गुणा करेंगे तो अंडरूट तीन गुणा अंडरूट तीन ये हो जाएगा अंडरूट नौ बाई और बराबर में ज़ीरो, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखो अंडरूट सोलह का मान कितना होता है भाई, चार होता है, तो चार लिख लेंगे, बाई है बाई लगा लेंगे, प्लस अंडरूट नौ का मान तीन, बाई है बाई लगा लेंगे और बराबर ज़ीरो। इस अंडरूट तीन की साइड चेंज कर लेंगे तो ये इधर आ जाएगा गुणा में, ठीक है। चार वाई प्लस तीन वाई ये हो जाएगा सात वाई बराबर ज़ीरो गुणा अंडरूट तीन, ज़ीरो से किसी भी संख्या की गुणा करो तो ज़ीरो ही हो जाता है, तो ये हो जाता है ज़ीरो, ठीक है। अब हमें बाई का मान निकाल लेना है, तो बाई बराबर ज़ीरो है, इस सात की साइड चेंज करेंगे, ये बाई के साथ गुणा में है तो ये आ जाएगा बटे में, ठीक है। अब अगर हम सात से ज़ीरो को भाग देते हैं तो हमें क्या मिलेगा भाई, ज़ीरो ही मिलेगा। किसी भी संख्या से आप ज़ीरो को भाग दो तो आंसर ज़ीरो मिलता है। तो यहाँ हमें एक चर का मान मिल गया है, यानी बाई का मान हमें मिल गया है ज़ीरो। अब हमें x का मान निकालना है, तो x का मान हम बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। कैसे? समीकरण तीन में हम y का मान ज़ीरो रख देंगे तो हमें x का मान मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ हम सॉल्व कर लेते हैं इस चीज़ को।
समीकरण थर्ड में y बराबर ज़ीरो रखने पर हमें y का मान ज़ीरो मिला है, तो y का मान हम समीकरण थर्ड में रख देंगे, ठीक है। तो यहाँ लिख लेते हैं समीकरण थर्ड, x बराबर अंडर रूट आठ बाई और बटे में अंडर रूट तीन, ठीक है। अब इसमें हमें y का मान ज़ीरो रखना है, तो अंडर रूट आठ सेम रहेगा, गुणा लगाएंगे, y का मान ज़ीरो रख लेंगे और इसके बटे में आ जाएगा अंडर रूट तीन, ठीक है। अंडर रूट आठ गुणा ज़ीरो, ज़ीरो से किसी की भी किसी भी संख्या की गुणा करो ज़ीरो हो जाता है, और बटे में अंडर रूट तीन, ठीक है। अंडर रूट तीन से ज़ीरो को भाग देंगे तो हमें ज़ीरो ही मिलेगा, क्योंकि किसी भी संख्या से ज़ीरो को भाग दो तो ज़ीरो ही मिलता है। तो यहाँ हमें x का मान मिल जाता है ज़ीरो और y का मान भी हमें मिला है ज़ीरो। ये हो जाता है इस समीकरण युग्म का हल, ठीक है। तो इस तरह से हम प्रतिस्थापन विधि से समीकरण युग्म का हल ज्ञात करते हैं, यानी दिए हुए चरों का मान ज्ञात करते हैं। तो यहाँ x का मान ज़ीरो हो जाता है, y का मान भी ज़ीरो हो जाता है। तो उम्मीद है सवाल आपको समझ में आ गया होगा। अगर सवाल समझ में आ गया है तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर आप मुझे अपना प्यार और सपोर्ट ज़रूर दें। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो क्लास।